स्वागत है बच्चों जीडी चैम्प्स के चैनल पे, जहां आज हम पढ़ने जा रहे हैं standard 5th Hindi unit 2 third lesson bhai bhai ka prem। तो इस लेसन में आप क्या देखने वाले हो, दो भाई हैं, उसमें से एक भाई जो है बड़ा है और उसकी शादी हो चुकी है, और जो दूसरा भाई है वो अकेले रहता है। तो जो बड़ा वाला भाई है वो एक दिन सोचता है कि मेरे भाई को सारा काम अकेला करना पड़ता है, तो क्यों ना मैं उसकी मदद कर दूं, क्योंकि बड़े वाले भाई के जो बाल बच्चे हैं वो उसकी मदद कर देते थे काम में। तो वो सोचता है कि मैं क्या करता हूँ, अपने छोटे भाई की मदद कर देता हूँ, उससे क्या होगा, उसका थोड़ा अच्छा हो जाएगा। तो वो अब ये मदद करने के लिए क्या करता है वो हम इस स्टोरी में देखेंगे। फिर जो छोटा वाला भाई है वो भी इसी टाइम पर वो क्या सोचता है कि मेरे जो बड़े भाई है, मेरे जो बड़े भाई है उनकी घर गृहस्थी है, तो वो क्या करेंगे, उनके बाल बच्चे अगर किसी किसी कारण से अगर खेती कम होती है तो वो अपना घर कैसे चलाएंगे। और वो भी क्या करता है, अपने बड़े भाई की मदद करने जाता है। अब वो क्या मदद करता है, कैसे मदद करता है, वो क्या सोचते हैं, वो सारी चीज़ें हम इस स्टोरी में देखने वाले हैं। तो अब हम क्या करते हैं, इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आपको बोला गया है पढ़ो और समझो, यानी कि स्टोरी को रीड करो और फिर समझो। यहाँ पे बोला गया है मनोहरपुर नामक एक सुंदर गांव था। गांव की मिट्टी बहुत उपजाऊ थी। अब एक मनोहरपुर नामक एक बहुत अच्छा गांव था और गांव की मिट्टी जो थी वो बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ थी, यानी कि कैसी थी, बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल थी, यानी कि जहाँ पे खेती फसल जो है ना बहुत अच्छे से हो जाता है, फर्टाइल सॉइल थी वहाँ की। अतः गांव के अधिकांश लोग खेती किया करते थे। इसी मन, मनोहरपुर में दो भाई रहते थे। अब वहाँ की मिट्टी उपजाऊ थी, फर्टाइल थी, तो लोग क्या करते थे, वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा खेती करते थे। तो अब इसी गांव में दो भाई रहते थे, दोनों किसान थे। उनके घर अलग अलग थे, पर दोनों में बड़ा प्रेम था। दोनों भाई हमेशा एक दूसरे की भलाई की बात सोचा करते थे। अब देखो दोनों जो भाई थे वो किसान ही थे, ठीक है, और वो दोनों भाई अलग अलग रहते थे, और लेकिन दोनों में क्या था, बहुत ही ज़्यादा प्रेम था, और दोनों भाई एक दूसरे के भलाई के बारे में सोचते थे। यानी कि पहला वाला क्या करेगा तो दूसरे वाला अच्छे से रहेगा। वो लोग एक दूसरे से नफरत नहीं करते थे, वो लोग एक दूसरे की भलाई के बारे में सोचा करते थे। इस वर्ष पूरे गाँव में फसल अच्छी हुई थी, कटाई हो चुकी थी, खलियान में सबके अनाज के ढेर लगे थे। अब देखो इस वर्ष में, इस वर्ष यानी कि इस साल में जो आपकी फसल हुई थी वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी, और जो फसल अब पक चुके थे तो अब लोग क्या कर रहे थे, फसल को काट रहे थे, और काटने के बाद उसे खलियान में, खलियान का मतलब क्या होता है, बांध, जहाँ पे उसे स्टोर किया जाता है, अपना जो भी ग्रेन्स होते हैं ना स्टोर, जैसे यहाँ पे आप देखोगे तो इसे इसे हम क्या बोलते हैं, खलियान बोलते हैं। तो ये आपका गाँव में जैसा रहता है वैसा है।
देन नेक्स्ट, एक दिन रात में बड़ा भाई लेटे लेटे सोचने लगा, मेरे दो बच्चे हैं, वह गृहस्थी में फिर वह ये क्या बोल, वो गृहस्थी में मेरी कुछ ना कुछ मदद करते ही है। अब एक दिन क्या हुआ, जो उनका बड़ा भाई था वो ऐसे ही लेटे लेटे यानी कि सोए सोए सोचता है कि मैं, सो, क्या सोचता है वो कि उसके दो बच्चे हैं गृहस्थी में, यानी कि घर का जो भी काम होता है उसमें वो क्या करते हैं, कुछ ना कुछ मदद कर देते हैं। फिर वो सोचता है कि मेरे छोटे भाई के बाल बच्चे नहीं है, उससे सारा काम अकेले ही संभालना पड़ता है, इसलिए मुझे उसकी सहायता करनी चाहिए। अब वो क्या सोचता है कि मेरी मदद तो मेरे बच्चे कर देते तो मुझे इतना ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता, लेकिन जो मेरा छोटा भाई है उसके बच्चे नहीं है तो उसको सारा काम क्या करना पड़ता है, अकेले करना पड़ता है। तो वो सोचता है कि क्यों ना मैं उसकी थोड़ी सहायता कर दूँ, सहायता यानी कि क्या, क्यों नहीं उसकी मैं थोड़ी बहुत मदद कर दूँ, जिससे क्या होगा उसका जो काम है वो थोड़ा हल्का हो जाए। यह सोचकर वह उठा और खलियान में गया, यानी कि ये सोचने के बाद क्या, ये वो सोचते ही क्या गया, वो उठा और खलियान का मतलब क्या था, खलियान का मतलब बांध, जहाँ पे उसने ग्रेन्स वगैरह को स्टोर करके रखा था, वो वहां पर जाता है। और वहां पर जाने के बाद वो करता क्या है, खलियान में अपने अनाज के ढेर ढेर से उसने दस गठरी अनाज बांधा, उनमें से एक गठरी सिर पर रखकर छोटे भाई की ढेर की ओर पड़ा की ओर बढ़ा। अब देखो वो खलियान में गया और उसने क्या किया, वहां पे जो अनाज के बहुत सारे ढेर रखे हुए थे उनमें से उसने दस गठरी बांध दी और उनमें से एक गठरी उसने लिया, अपने सर के ऊपर रखा और उसने सर के ऊपर रख के वो अपने भाई के ओर भाई की ओर जाने लगा। ठीक उसी समय छोटा भाई भी अपने घर में बैठे सोच रहा था, मैं जवान हूँ, जितना चाहे उतना काम कर सकता हूँ, जहाँ चाहूँ जहाँ चाहूँ जा सकता हूँ। अब छोटा भाई भी, जब बड़ा भाई छोटे भाई के बारे में सोच रहा था, तभी छोटा भाई भी अपने बड़े भाई के बारे में सोचते हुए कहता है कि मैं कैसा हूँ, मैं जवान हूँ, मैं वो जितना चाहे वो इतना काम कर सकते, जहाँ मन करे वहाँ पर जा सकते, लेकिन जो उसके आ, किसी कारणवश यदि खेती में फ़ायदा नहीं हुआ तो कोई दूसरा काम कर लूँगा। अब वो क्या बोलता है कि मैं कैसा जव, जवान हूँ, अगर मैं मैं चाहूँ तो अगर खेती में कुछ नहीं हो रहा है तो मैं बाहर जाके कुछ ना कुछ कर सकता हूँ, दूसरा काम कर सकता हूँ, जहाँ मन चाहे वहाँ घूम सकता हूँ, मेरे खर्च कम है, लेकिन मेरे बड़े भैया के तो बाल लेकिन मेरे बड़े भैया तो बाल बच्चे वाले हैं, घर गृहस्थी के खर्च अधिक है। अब वो बोलता है कि मैं तो अकेला हूँ, मेरा कोई इतना खर्च वगैरह नहीं है, लेकिन जो उसके बड़े भैया है वो उनके क्या बाल बच्चे हैं और इसके वजह से उनके खर्चे भी ज़्यादा, इसलिए मुझे उनकी सहायता करनी चाहिए। वह भी उठा और खलियान में गया। खलियान में अपने अनाज के ढेर में से उसने भी दस गठरी अनाज बांधा, उनमें से एक गठरी सिर पर उठाकर बड़े भाई के डेर के ओर बढ़ा। अब उसने भी वही काम किया, वो भी अपने खलियान में गया, वहां से दस गठरी अनाज उसने बांधा और फिर वो एक गठरी अपने सर पर रखकर अपने भाई की तरफ जाने लगा। अगर यहाँ पे देखोगे तो दोनों भाई, ये बड़ा भाई और छोटा भाई, दोनों भी कहाँ जा रहे हैं, एक दूसरे के घर की तरफ जा रहे हैं।
फिर यहाँ पे आपको बोला गया है, अंधेरी रात थी, रात को हाथ अंधेरी रात थी, हाथ को हाथ भी दिखाई न देता था। इस वातावरण में दोनों भाई धीरे धीरे एक दूसरे के अनाज के ढेर की ओर बढ़ रहे थे। अब रात रात का टाइम था तो बहुत ज़्यादा अंधेरा था, क्योंकि गांव है तो वहाँ पे लाइट्स वगैरह तो थे नहीं, तो बहुत ज़्यादा अंधेरा था। और इतना ज़्यादा अंधेरा था कि अगर हाथ को भी अगर कोई देख रहा हो तो वहाँ पे हाथ भी नहीं दिखाई दे रहा था। और ऐसे अंधेरे वाले वातावरण में जो दोनों भाई थे वो धीरे धीरे क्या कर रहे थे, एक दूसरे के अनाज के ढेर के यहाँ पे बढ़ रहे थे। अचानक वे एक दूसरे वह अचानक वह एक दूसरे से टकरा गए। दोनों चौंक कर एक साथ बोले, कौन है? दोनों भाइयों ने एक दूसरे को देखा, उनके सर पर अनाज की गठरियां थी। दोनों समझ गए। अब क्या हुआ, दोनों बहुत ज़्यादा अंधेरा था, कुछ दिख नहीं रहा था। अब वैसे में दोनों एक दूसरे की तरफ जा रहे थे और तभी क्या हुआ, दोनों एक दूसरे से लड़ गए। और टकराने के बाद दोनों पूछने लगे कि कौन है। और जैसे ही दोनों भाइयों ने एक दूसरे को देखा तो वो स, उनके सरों पे गठरिया थी और दोनों भी समझ गए कि वो लोग क्या करने वाले हैं। Then next यहाँ पे बोला गया है, बड़े भाई ने कहा, छोटे तुम्हारी मदद करने वाला कोई नहीं है, खेती का सारा काम तुम्हें अकेले संभालना पड़ता है। अब बड़ा भाई क्या बोलता है कि जो छोटे भाई को बोलता है कि छोटे कि तुम्हारा तुम तुम्हें सारा काम अकेले करना पड़ता है, खेती का जितना भी काम होता है वो हर चीज़ अकेले करना पड़ता है और इसी के वजह से खेत भी अकेले संभालना पड़ता है। तो वो फिर बोलते हैं, मैंने सोचा कि तुम्हारा तुम्हारे पास अनाज अधिक होगा तो अधिक दिन तक घर चलेगा, इसलिए मैं खलियान से अनाज तुम्हारे ढेर में डालने जा रहा था। भैया आप बाल बच्चे वाले हैं, आपके खर्च अधिक हैं, आपको अधिक मात्रा में अनाज की आवश्यकता होती है, इसलिए मैं खलियान से अनाज आपके ढेर में डालने जा रहा था। जैसे कि बड़े भाई ने बोला कि मैं तुम्हारी मदद करने के लिए क्या कर रहा हूँ, तुम्हारी मदद करने के लिए मैं एक अनाज का एक अनाज आपके इसमें डालने जा रहा था। वैसे छोटा भाई भी बोलता है कि आप तो बाल बच्चे वाले हो, अब मेरे से ज़्यादा आपका खर्च है और इसी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ कि आपको आपको अधिक मात्रा, आपको ज़्यादा ज़्यादा अनाज का ये पड़ेगा, तो मैं अपना अपने में से कुछ अनाज के ढेर आप में जा, डालने जा रहा था। तो दोनों ने भी बता दिया कि वो लोग क्या करने जा रहे थे और कैसे मदद करने जा रहे थे। अपनी बात कहते सुनते दोनों भाइयों की आंखें भर आई। दोनों रात हुए एक दूसरे के गले लग गए। दोनों भाइयों के प्रेम की यह कहानी आज भी लोग भाव विभोर होकर सुनते सुनाते हैं। अब जैसे ही वो दोनों भाइयों ने एक दूसरे की बात सुनी कि कैसे दोनों भी उनकी मदद करना चाहते थे, कैसे वो दोनों एक दूसरे के बारे में सोचते, ये सुनते ही दोनों के आंखों में क्या आ चुका था, यहाँ पर पानी आ चुका था और वो क्या कर रहे, एक दूसरे को एक दूसरे के गले लग गए। जैसे कि यहाँ पे भी देखोगे।
तो दोनों भाई क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को गले लगा रहे। फिर जो हमें यहाँ पे पता चला पता बताया गया है कि दोनों भाइयों के बीच में जो प्रेम था उसकी जो कहानी है वो आज तक लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे से सुनाते हैं, यानी कि सुनते और सुनाते हैं। तो यहाँ पर क्या होती है, आपकी ये स्टोरी भी ख़त्म होती है, जहाँ पर आपने क्या देखा, दोनों भाइयों के बीच का जो प्रेम था वो कैसे बड़ा भाई अपने छोटे भाई के बारे में सोचता था और कैसे छोटा भाई अपने बड़े भाई के बारे में सोचता था और कैसे ही दोनों ने एक दूसरे की मदद करने की सोची। आई होप आपको ये वीडियो समझी होगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.